डियर स्टूडेंट्स, मैं हूँ Mrs Hibatur Rauf, assistant professor physics. आज हम पढ़ेंगे Paper-D chapter number 4 और पहला लेक्चर। हमारा चैप्टर है Quantum Mechanics। Quantum Mechanics basically इसमें हम थिंग्स को माइक्रो लेवल पे ऑब्जर्व करते हैं, यानी यूनिवर्स में थिंग्स को माइक्रो लेवल पे, जैसा कि electron, proton, neutron, atom, molecule, photon वगैरह। अगर हम थिंग्स को मैक्रो लेवल पे देखेंगे, यानी बॉडीज़ को, पार्टिकल्स को मैक्रो लेवल पे देखेंगे तो वो क्लासिकल मैकेनिक्स होगी। अगर उन्हीं बॉडीज़ को हम माइक्रो लेवल पे देखेंगे तो वो Quantum Mechanics होगी। आज का हमारा टॉपिक है postulates of Quantum Mechanics, operators, properties of operators, eigen value और आइगन फंक्शन। सबसे पहले हम देखेंगे postulates of Quantum Mechanics। Postulates यानी fundamental hypothesis of Quantum Mechanics। इसके टोटल 6 postulates हैं। पहला है, किसी भी पार्टिकल को जब हम क्वांटम मैकेनिकली देखते हैं तो उसको कम्प्लीटली स्पेसिफाई किया जाता है वेव फंक्शन से। उस पार्टिकल की क्वांटम स्टेट को कम्प्लीटली स्पेसिफाई किया जाएगा वेव फंक्शन से, क्योंकि डी ब्रॉय ने कहा जब कोई पार्टिकल मूव करता है तो उसके साथ एक वेवलेंथ एसोसिएटेड होती है, या दूसरे अल्फाज में हम कह सकते हैं कि पार्टिकल वेव नेचर शो करता है। अब जो वेव नेचर शो करेगा उसको हम उस नेचर को कम्प्लीटली डिस्क्राइब करने के लिए वेव फंक्शन से डिनोट करेंगे, जो कि ग्रीक लेटर है साई, और ये उसकी स्टेट बताएगा। अब कैसे बताएगा? साई किसका फंक्शन होगा? एक्स और T, X position, T time. Degree of freedom को एक्सप्लेन करेगा साई यानी wave function degree of freedom particle की। डिग्री ऑफ फ्रीडम से मुराद कि पार्टिकल कितनी इंडिपेंडेंट मोशंस को शो कर रहा है।
वन डायमेंशनल मोशन है, टू डायमेंशनल मोशन है, थ्री डायमेंशनल मोशन है, या एन डिग्री ऑफ फ्रीडम्स है, यानी उसके एन डायमेंशंस हैं। सपोज़ अगर वन डायमेंशनल है तो वेव फंक्शन यानी particle one degree of freedom को शो कर रहा है तो वेव फंक्शन होगा एक्स और टी का फंक्शन यानी साई। अगर टू डायमेंशनल होगा तो साई फंक्शन होगा एक्स वाई और तीसरा उसमें टाइम होगा। अगर थ्री डायमेंशनल होगा तो साई फंक्शन होगा एक्स वाई जेड और टी। अगर एन डिग्री ऑफ फ्रीडम्स हो गए तो वेव फंक्शन साई होगा Q one Q two Q three so on Q N और time Q one Q two Q three इसकी पोजीशन को शो करता है। ज़्यादातर हम थ्री डायमेंशनल तक ही जाते हैं। सो, पहला पास्टुलेट क्या हुआ? The state of quantum mechanical particle is completely specified by a wave function psi x t, x position t time. यानी वेव फंक्शन पार्टिकल जो है जब वेव नेचर शो करेगा किस टाइम पे कहाँ उसकी प्रोबेबिलिटी कितनी है, वन डायमेंशन में, टू डायमेंशन में, थ्री डायमेंशन में। सेकंड पास्टुलेट है for every measurable property of a system such as position, momentum, energy, there exists a corresponding operator in quantum mechanics. Measurable properties से मुराद फिजिकल ऑब्जर्वेबल उनको कहते हैं, यानी जिनको हम फिजिकली ऑब्जर्व कर सकते हैं। कोई भी पार्टिकल जब मूव करेगा तो वेव फॉर्म की फॉर्म में तो हम उसका मोमेंटम भी फाइंड कर सकते हैं, पोजीशन भी फाइंड कर सकते हैं, एनर्जी भी फाइंड कर सकते हैं। और ये कम्प्लीटली डिस्क्राइब करता है वेव फंक्शन साई। वो कह रहे हैं कि सेकंड पास्टुलेट में वो कह रहे हैं कि इनका Quantum Mechanics में पोजीशन, मोमेंटम और एनर्जी के ऑपरेटर्स होते हैं। ऑपरेटर्स मैथमेटिकल टर्म है जो किसी भी वेव फंक्शन पे हम अप्लाई करके एक न्यू फंक्शन क्रिएट करते हैं। An experiment in the laboratory to measure a value for such an observable is simulated in the theory by operating on the wave function of the system with the corresponding operator. यानी एक्सपेरिमेंट लेबॉर्ट्री में किए गए कि कोई भी ऐसा ऑब्जर्वेबल यानी पोजीशन, मोमेंटम और एनर्जी ठीक है, उस पर हम कोई ऑपरेटर अप्लाई करेंगे, फंक्शन यानी एनर्जी, मोमेंटम या पोजीशन, ये ऑपरेटर्स होंगे इनके। इसको किसी वेव फंक्शन पे जब अप्लाई करेंगे तो हमारे पास एक नया वेव फंक्शन क्रिएट होगा। ये इसका सेकंड पास्टुलेट है। थर्ड पास्टुलेट है, in any single measurement of the observable. अब ऑब्जर्वेबल कौन से होंगे, मैं पहले बता चुकी हूँ, वो फिजिकल क्वांटिटीज़ जिनको हम मेजर कर सकते हैं, जैसे मोमेंटम, पार्टिकल से मुराद कोई भी इलेक्ट्रॉन है वो मूव कर रहा है तो मूविंग फॉर्म में जो वेव फंक्शन उसका होगा, वेव फॉर्म होगी, तो उस पार्टिकल यानी इलेक्ट्रॉन का हम एनर्जी, मोमेंटम या potential energy with respect to nucleus measure कर सकते हैं या ऑब्जर्व कर सकते हैं, उनको ऑब्जर्वेबल्स कहते हैं। In any single measurement of the observable that corresponds to the operator A cap, यानी कोई भी ऑपरेटर को डिनोट हम उसके ऊपर कैप लगा के करेंगे। The only values that will ever be measured are the eigen values of the operator. अगर आपके पास एक फंक्शन साई है, वेव फंक्शन साई है, उसके ऊपर हम एक ऑपरेटर ए लगा देते हैं, A cap, A cap multiply by psi, ये किसके इक्वल आ जाएगा, लैम्डा साई। अब लैम्डा क्या है, ये आइगन वैल्यू। मीन्स हमने वेव फंक्शन के ऊपर जब ऑपरेटर अप्लाई किया तो उसने हमें एक वैल्यू दी, न्यू वेव फंक्शन जो क्रिएट हुआ, जो वैल्यू दी, वेव फंक्शन तो साई रहा लेकिन उसकी जो मैग्नीट्यूड चेंज हुई, या मैग्नीट्यूड चेंज होगी, उसकी साइज़ चेंज होगा या उसका एम्पलीट्यूड चेंज होगा। जब हम किसी ऑपरेटर को वेव फंक्शन पे अप्लाई करेंगे या उसकी शेप चेंज होगी या उसका एम्पलीट्यूड चेंज होगा। अब जो चेंजिंग्स आएंगी उसको हम आइगन वैल्यूज़ कहेंगे और फंक्शन को हम आइगन फंक्शन कहेंगे। तो ये हमारा तीसरा पास्टुलेट था। चौथा पास्टुलेट है, if the system in the state described by wave function psi x t and the value of the observable A is measured, यानी कोई भी ऑब्जर्वेबल है उसको अगर हम ए कहें, चाहे मोमेंटम है चाहे एनर्जी है, उसको अगर हम ए कहें, once on each of many identically prepared systems, यानी आपके पास काफ़ी सारे आइडेंटिकली प्रिपेयर्ड सिस्टम्स हैं। हर सिस्टम की आपने मेजर की तो अब उसका फिर एवरेज हम लिखेंगे, क्योंकि आइडेंटिकली है तो हम फिर एवरेज निकालेंगे। अगर A one, A two, A three, so on, A N है तो हम उसको, उस ऑब्जर्वेबल को ए से डिनोट करेंगे। जब उसकी एवरेज वैल्यू लेंगे तो उस एवरेज वैल्यू के लिए हम ये साइन लगाएंगे। ये ए के साथ जो साइन लगाया हुआ है ये एवरेज का साइन है, इसको हम एक्सपेक्टेशन वैल्यू भी कहते हैं। Of all these measurements is given by, ये किसके इक्वल होगा, integral minus infinite to infinite psi star यानी conjugate, complex conjugate of wave function psi star x t operator A, ये अप्लाई हुआ साई एक्स टी पे डी एक्स। इसको डिवाइड करेंगे नॉर्मलाइजेशन फैक्टर। नॉर्मलाइजेशन फैक्टर क्या है, minus infinite to infinite psi star x t psi x t d x, ये वन के इक्वल होता है। ये वन के इक्वल क्यों होता है कि अगर आपके पास एक बॉक्स है, उसमें एक पार्टिकल है, आपको कहा जाता है इस पार्टिकल को बॉक्स में फाइंड करें। अगर वो पार्टिकल बॉक्स में मौजूद है तो उसकी वैल्यू है वन, अगर नहीं है तो ज़ीरो। अब अगर वो पार्टिकल मौजूद है तो वन है, इसको हम फिर कहेंगे नॉर्मलाइजेशन फैक्टर, और उसका फार्मूला है psi star x t psi x t d x, जो कि इक्वल टू वन होता है। अगर एवरेज वैल्यू के वैल्यू को नॉर्मलाइजेशन फैक्टर से डिवाइड करेंगे तो या उसके नीचे वन लिखेंगे तो भी वही वैल्यू आएगी, नहीं लिखेंगे तो भी सेम वैल्यू आएगी। It means कि एक्सपेक्टेशन वैल्यू को हम डिनोट करेंगे A expectation is equal to minus infinite to infinite psi star x t operator A psi x t d x divided by normalization factor factor. Fifth postulate है the evolution in time of quantum mechanical system is governed by the time dependent Schrodinger equation. Evolution of time से क्या मुराद है कि कोई भी वेव फंक्शन यानी इलेक्ट्रॉन जब वेव नेचर शो करेगा तो उसका जो वेव फंक्शन है विद रिस्पेक्ट टू टाइम, यानी टाइम के लिहाज से कितना उसमें एवोल्यूशन आ रहा है, उसको मेजर करने के लिए क्वांटम मैकेनिकल सिस्टम में, क्योंकि क्वांटम मैकेनिकल सिस्टम में इलेक्ट्रॉन शो करता है वेव नेचर, उसको गवर्न किया जाता है टाइम डिपेंडेंट श्रोडिंगर इक्वेशन से। ये भी, ये पांचवा हाइपोथेसिस है और उस इक्वेशन की वैल्यू होगी H operator psi x t is equal to iota h cut partial psi x t over partial t. छठा पास्टुलेट है कि wave functions describing a many electron system must change sign. कोई भी वेव फंक्शंस होंगे, अगर मैनी इलेक्ट्रॉन सिस्टम होगा तो उसके वेव फंक्शंस के साइन लाजमी चेंज होंगे under the exchange of any two electrons. जब उसके कोई भी दो इलेक्ट्रॉन्स अपनी पोजीशन एक्सचेंज करेंगे। अब साइन से मुराद एंटीसिमेट्रिक होगी। ये इसका छठा पास्टुलेट था। इन सारे पास्टुलेट्स को हम सम अप करते हैं कि ये क्या बता रहे हैं। Quantum Mechanics किस पे बेस कर रही है? सेट ऑफ postulates पे, जिसको हम फंडामेंटल हाइपोथेसिस भी कहते हैं। पहले दो postulate establish the role of the wave function in Quantum Mechanics, कि वेव फंक्शन का क्या रोल है, कंप्लीटली स्टेट को डिस्क्राइब करता है, उसके ऑब्जर्वेबल्स मींस मोमेंटम पोजीशन के को Quantum Mechanics में ऑपरेटर की फॉर्म में हम एक्सप्लेन कर सकते हैं। थर्ड पास्टुलेट बताता है कनेक्शन मैथमेटिकल वेरिएबल और मैथमेटिकल ऑपरेटर, यानी ऑपरेटर को जब हम किसी फंक्शन पे अप्लाई करते हैं तो जो नया फंक्शन हमें मिलता है उसमें हमें एक वेरिएबल मिलता है। फोर्थ पास्टुलेट हमें क्या बता रहा है? मैकेनिकल वेरिएबल्स के बारे में इंफॉर्मेशन। फिफ्थ पास्टुलेट हमें क्या बता रहा है कि हम उन स्टेट ऑफ सिस्टम को डिटरमिन कर सकते हैं एक्सपेरिमेंटल मेजरमेंट से। और सिक्स जो कि एक्चुअली फिफ्थ था कि हम एवोल्यूशन ऑफ टाइम को गवर्न कर सकते हैं time dependent Schrodinger wave equation से। ये थे हमारे postulates of Quantum Mechanics। Next है ऑपरेटर्स। हमने पास्टुलेट में एक वर्ड पढ़ा ऑपरेटर, कि ऑपरेटर क्या है। Operator are the quantities which when operate on a wave function, यानी एक मैथमेटिकल क्वांटिटीज़ होती हैं, मैथमेटिकल इसको मैथमेटिकली डिनोट किया जाता है, फंक्शन होता है। जब इसको किसी वेव फंक्शन पे ऑपरेट किया जाता है तो एक हमें नया वेव फंक्शन देता है और इसको हम ऑपरेटर्स कहते हैं। सपोज लीनियर ऑपरेटर्स क्या है कि it is that operator when we operate and function on a function after operation it give the same function. Linear operator होगा जब वो सेम फंक्शन दे देगा तो उसको हम कहेंगे लीनियर ऑपरेटर, ये आपके सामने दो एग्जाम्पल हैं। हम नीचे वाली एग्जाम्पल को देख लेते हैं। ए आपके पास ऑपरेटर है, ए इसके ऊपर कैप आएगा, ए कैप साई आपके पास वेव फंक्शन है। ऑपरेटर को ऑपरेट किया वेव फंक्शन साई पे, तो इसने हमें एक न्यू वेव फंक्शन दिया लैम्डा साई। लैम्डा साई आपके पास नया वेव फंक्शन और लैम्डा आपके पास एक रियल वैल्यू है, तो इसमें ऑपरेटर की वैल्यू सेम रही, फंक्शन आपके पास ऑपरेटर is same. इसकी प्रॉपर्टीज़ क्या हैं ऑपरेटर्स की? ये लीनियर होते हैं, एसोसिएटिव इन करेक्टर होते हैं, यानी एसोसिएटिव लॉ इस पर एप्लीकेबल है। ये कम्यूटेटिव नहीं होते, यानी कम्यूट नहीं करते। ये इसकी तीन बेसिक प्रॉपर्टीज़ हैं। They are linear, they are associative in character, they do not necessarily commute. अब ये फिजिकल ऑब्जर्वेबल्स और इनके ऑपरेटर्स वन डायमेंशन में दिखाए हुए हैं। जो हम पीछे ऑब्जर्वेबल्स की बात कर रहे थे कि ऑपरेटर्स क्या है, Quantum Mechanics में ऑपरेटर, क्लासिकल मैकेनिक्स में ऑब्जर्वेबल्स यानी मोमेंटम होंगे, और फिर उनके सिंबल्स क्या हैं। सबसे पहले ऑब्जर्वेबल मोमेंटम है M R dot, R dot से मुराद एम वी, आर डॉट से मुराद है D R over D T जो कि वेलोसिटी के इक्वल होता है, सो एम वी। तो ये इसको Quantum Mechanics में देखेंगे तो इसकी वैल्यू होगी minus iota h cut partial over partial x, ये ऑपरेटर होगा। यही ऑब्जर्वेबल जो मोमेंटम का ऑपरेटर होगा तो minus iota h cut partial over partial x, इसका सिंबल होगा पी, स्मॉल पी ऑपरेटर, और इसके साथ एक्स इसकी बेस में लगाया है, क्यों कि ये वन डायमेंशनल है। Kinetic energy half m v square होता है या आर डॉट स्क्वायर है, ये जहन में रखें, आर डॉट से मुराद d r over d t है, और यहाँ आर डॉट स्क्वायर से मुराद होगा d over d t square into r. और काइनेटिक एनर्जी की का, का ऑपरेटर होगा ई कैप काइनेटिक एनर्जी, और इसकी वैल्यू होगी minus h cut square over two m partial square partial x square. अब जहाँ पे minus h cut square over two m होगा partial square partial x square, आपने खुद ही समझ जाना है, यानी Quantum Mechanics में आपने समझ जाना है ये आपके पास एनर्जी है, और ई काइनेटिक एनर्जी यानी कि सिंबल इसका होगा, और ये किसके इक्वल होगी, हाफ यानी वन ओवर टू एम, तो हम इसको लिख सकते हैं P operator x into P operator x. Position जिसको हम एक्स से डिनोट करते हैं वन डायमेंशन में, और इसका ऑपरेटर होगा x cap. Potential energy V x से डिनोट करते हैं, और इसकी इसका सिंबल होगा ऑपरेटर का E cap potential. Total energy H R P is equal to T P plus V R.
और ये किसके इक्वल होगा? Minus h cut square over two m partial square over partial x square plus v x. Minus h cut square over two m into partial square partial x, ये काइनेटिक एनर्जी और we x potential energy, क्योंकि टोटल एनर्जी इन दोनों का सम होता है और इसको एच से डिनोट करते हैं, एच कैप से। अब जहाँ एच कैप होगा it means कि ये टोटल एनर्जी की बात हो रही है Quantum Mechanics में। अब इन्हीं को हम थ्री डी में देखते हैं। पोजीशन थ्री डी में आर होगी, यानी एक्स वाई जेड, सिंबल होगा आर कैप, मोमेंटम पी होगा, सिंबल होगा पी डै पी कैप, लेकिन minus h cut minus iota h cut into I partial over partial x plus j partial over partial y plus k unit vector partial over partial z. और इसको हम वैसे लिख सकते हैं माइनस आयोटा एच का डेल। आपको पता है डेल की वैल्यू थ्री डायमेंशनल में हम लिखते हैं। काइनेटिक एनर्जी टी से डिनोट करेंगे थ्री डी में, इन थ्री डायमेंशन में, और इसका ऑपरेटर होगा टी कैप और इसकी वैल्यू आगे दी हुई है। पोटेंशियल एनर्जी को हम we are से डिनोट करेंगे। ऑब्जर्वेबल क्लासिकल मैकेनिक्स में we are होगा, लेकिन आपके पास इसका ऑपरेटर Quantum Mechanics में वी कैप आर होगा थ्री डायमेंशन में, आर से मुराद एक्स वाई जेड, ठीक है, और ऑपरेटर इसका multiply by V R. Total energy को ई से डिनोट करते हैं हम क्लासिकल मैकेनिक्स में, लेकिन Quantum Mechanics में इसको एच कैप से डिनोट करेंगे और इसकी वैल्यू आगे आपको दी हुई है जो हम पीछे भी पढ़ चुके हैं, लेकिन वहाँ पे हमने सिर्फ एक्स के साथ पढ़ी थी वन डायमेंशन, अब इसमें एक्स वाई जेड तीनों कंपोनेंट्स होंगे। एंगुलर मोमेंटम आपके पास एल जेड है और ऑपरेटर इसका सिंबल अगर जहाँ लगा लगाएंगे एल कैप जेड होगा और minus iota h cut y partial over partial z minus z partial over partial y. अगर एक्स में होगा, पहले एक्स, सॉरी पहले एक्स है, फिर वाई है, फिर जेड है। सबसे पहले वाली जो थ्री डायमेंशन में एंगुलर मोमेंटम है एक्स का, एल एक्स का, फिर एल वाई है, फिर एल जेड, तीनों की वैल्यूज दी हुई है। ये आपके पास कुछ फिजिकल ऑब्जर्वेबल्स थे और इनकी वैल्यूज़ थी। नेक्स्ट आ जाता है आइगन वैल्यू। ये हमने सारी जो टर्म्स पढ़ रही हैं ये हम पीछे postulates में पढ़ चुके हैं, अब हम इनको डिफाइन कर रहे हैं। आइगन बेसिकली जर्मन वर्ड है जिसका मतलब है सेल्फ और own. It is a general principle of Quantum Mechanics that are that there is an operator for every physical observable. यानी ये बताता है कि हर फिजिकल ऑब्जर्वेबल जो है Quantum Mechanics में, जनरल प्रिंसिपल क्या है कि Quantum Mechanics में हर फिजिकल ऑब्जर्वेबल का एक ऑपरेटर है जो हम पीछे पढ़ चुके हैं, यानी फिजिकल ऑब्जर्वेबल जिनको ऑब्जर्व किया जा सकता है, जिसमें हमने पोजीशन भी देखा, जिसमें हमने एंगुलर मोमेंटम भी देखा, एनर्जी, टोटल एनर्जी भी, काइनेटिक एनर्जी भी, पोटेंशियल एनर्जी भी, पीछे जो अभी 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 हमने पढ़ा है।
उनके ऑब्जर्वेबल्स भी देखे। और फिजिकल ऑब्जर्वेबल क्या है? Which is anything that can be measured. The value of observable for the system, यानी ऑब्जर्वेबल की जो वैल्यू होगी सिस्टम में is the eigen value and the system is said to be in an eigen state. System eigen state में कहलाएगा और ऑब्जर्वेबल की जो वैल्यू आएगी वो कहलाएगी eigen value. Eigen value equation को थोड़ा सा उन्होंने एक्सप्लेन किया यहाँ पे कि अगर आपके पास एक ऑपरेटर ए है, A cap operates on eigen function psi, psi आपके पास वेव फंक्शन है और जब इस पे ऑपरेटर अप्लाई किया जाएगा so that the function psi remains the same after operation but it is multiplied by a constant a. पीछे हमने एग्जांपल में देखा साई के साथ लैम्डा आ गया था, तो लैम्डा एक कांस्टेंट क्वांटिटी थी जो कि आइगन वैल्यू होगी। यहाँ पे वो कह रहे हैं कि अगर उस वो आपके पास फंक्शन ऑपरेशन के बाद सेम रहेगा, यानी आइगन फंक्शन जो कि साई है, लेकिन उसके साथ एक कांस्टेंट मल्टीप्लाई होगा जब उस पर ऑपरेटर को ऑपरेट किया जाएगा, वो होगा स्मॉल ए। अब स्मॉल ए आपके पास आइगन वैल्यू है, ए आपके पास ऑपरेटर है, साई आपके पास वेव फंक्शन है जिसको आइगन फंक्शन कहते हैं, स्मॉल ए आपके पास आइगन वैल्यू है और साई अगेन सेम वही वेव फंक्शन है जो कि चेंज नहीं होगा। और इस इक्वेशन को हम क्या कहेंगे? Eigen equation, eigen value equation. अब इसकी कुछ एग्जांपल्स दी हुई हैं। अगर आपके पास operator d over d x है, ठीक है, डी ओवर डी एक्स और फंक्शन है आपके पास कोई भी wave function exponential k x, operator को आइगन फंक्शन यानी कि wave function exponential k x पे ऑपरेट करेंगे, ये आएगा d over d x exponential k x, और जब ऑपरेट करने के बाद इसकी वैल्यू आएगी के इंटू एक्सपोनेंशियल के एक्स। अब आप इसमें देख सकते हैं ई के एक्स यानी जो वेव फंक्शन था जिसको हमने आइगन फंक्शन कहा वो सेम रहा, लेकिन एक के कांस्टेंट आ गया, ये आपके पास क्या है? आइगन वैल्यू। इसी तरह अगर आपके पास ऑपरेटर है d square over d t square और आइगन फंक्शन है साई ओमेगा टी, तो हम जब इस पे ऑपरेट करेंगे साइन ओमेगा टी पे d square over d t square, तो वैल्यू आपके पास आएगी minus omega square into sine omega t. अब इसी इक्वेशन में, इसमें भी आप देख सकते हैं इस इक्वेशन में कि जब ऑपरेटर को आइगन फंक्शन यानी इस वेव फंक्शन पे ऑपरेट किया गया तो आपका eigen function sine omega t same रहा, लेकिन एक कांस्टेंट माइनस ओमेगा स्क्वायर इसके साथ मल्टीप्लाई हो रहा है, वो क्या है? आइगन वैल्यू। इसी तरह आपके पास है हैमिल्टोनियन ऑपरेटर एच, ये ऑपरेटर है, आइगन फंक्शन है साई एन, तो इस पे जब एच ऑपरेट करेंगे तो आपके पास आ जाएगा ई एन। हम पहले पढ़ चुके हैं कि एच जो है वो टोटल एनर्जी है तो ई एन भी टोटल एनर्जी है, लेकिन ये कांस्टेंट है। साई एन अब वेव फंक्शन फिर सेम रहा, आइगन वैल्यू आ गई ई एन। तो ये था हमारे पास आइगन फंक्शन, आइगन वैल्यू। किसी भी आइगन फंक्शन में पे जब ऑपरेटर को ऑपरेट करते हैं तो उसकी आइगन वैल्यू कैसे कैलकुलेट की जा सकती है। ये था आज का हमारा लेक्चर। Thank you.